ये नाशवान सरीर इसमें रहते हुए आप उस अविनाशी का अनभव कर सकते हैं ये है आपकी संधावना, ये है आपकी शक्ति, आपकी सफलता ये ही है आज है 26 फरवरी 2023 और आज हम है राजविद्या केंद के इस प्रांगण में और यहाँ पे होना है प्रेमरावजी का एक वीडियो इवेंट और आप जैसा देख सकते हैं हमारे पीछे अभी एमसी है वो रियर्सल कर रहे हैं बाकी और चीज़ें चल रही है यहाँ पे तो हम कुछ बात करते हैं कुछ लोगों से जानते हैं उनसे कि वो इस इवेंट में क्यों आए हैं क्या कुछ कहना है उनका इस इवेंट के बारे में मैं पहले बार आरवी के आई हूँ और मुझे ऐसा लग ही नहीं रागी मैं पहले बार आई हूँ सबसे पहले बाद जब सुनने में होता है इवेंट सोने आले इंडिया में और जब उसका तैयारी का इंफॉर्मेशन आता है हम लोगों को बिलाया जाता है तो लोग बहुत ही जादा उत्सा से एकदम भर जाते हैं जब धीरे धीरे वो समय आता है कि भजन चलना शुरू होते हैं ग्राउंड पर और छोटे छोटे वीडियो जब दिखाये जा रहे होते हैं और एक वो माहौल जब सैट होने लगता है कि अब प्रेम रावजी स्टेश पर बस कुछी समय में आने वाले हैं वो सच में जैसे अभी भी मैं याद कर यह तो मुझे गूसपोंस फील हो रहा है वो समय एक अल्थबोत होता है लाइव इवेंट अटेंड करने की काफी स्पेशल फीलिंग रहती है बिलकुल अलग हटके क्योंकि वैसे तो ज़्यादा तर हम उन्हें वैसे सुनते हैं मोबाइल में या एप है टाइमलेस टुड़े उस पर सुनते हैं तो एक वो चीज और जब लाइव वो खुद आते हैं उन्हें आखों से देखना क्योंकि उनका एक औरा थोड़ा अलग से रहते हैं सभी लोग जो इन्हें काफी समय से सुनते आ रहे हैं उनका एक ही इंतजार होता है कि कब हम सभी एक साथ मिलकर इनका लाइव इवेंट का आनन्द ले सके स्पेशली हम प्रेम रावजी के इवेंट के लिए आये हैं और हमें पता लगा कि मोक इवेंट है इसलिए हम चंडीगर से डेली आये हैं आपर यहां पर मौक इवेंट का सेटप चल रहा है तो बेसिकल यह जो मौक इवेंट हम लोग करते हैं कर वार경ण भी इवेंट से पहले हमारे बहुत सारी एक्यूपमेंट से हैं तो हम उनको प्रणूपर तरीके से लगाते हैं लगाया जाता है तो पता लगता है हमको कि क्या प्रॉब्लम से किन चीजों की नीड है ताकि जब हम लोग लाइब इवेंट्स करें तो वह प्रॉब्लम्स लाइब इवेंट में आये हम यहीं पे सोट आउट कर लें जतनी भी प्रेपरेशन से मैं कल से देख रहा हूँ हमारे साथ और भी है वनीची भी है और सारे लोग जतने भी पियार और अडिविजियो इच और अवर्टिंग जो भी कर रहे हैं वो इतनी बारीकी तक कर रहे हैं नाम ही इसका मौकिभेंट है मतलब वही प्रेज़ेंट न और प्रेम्रावत जी को मैं एजब मास्टर देखता हूँ तो अगर वो मेरे मास्टर हैं, उन्होंने मेरे को एक ऐसे एन मोल चीज दी है तो मेरे लिए अंदर से ग्रैटिटुड जागता है प्रेम्रावत जी जो बात करते हैं, कि वोल खुद से जुड़ने की बात करते हैं इंडिविजुली वैक्ति के लिए है, यह निया समाज के लिए निया किसी धर्म के जाती के लिए नहीं है प्रेम्रावत जी जो आपने मुझे नॉलेज का उपहार दिया और जो बचपन से मैंने आपका मेसेज सुना उससे जो मुझे शानती मिली, जो सुख मिला उसके लिए मैं आपका तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ बहुत कुछ सोच के आए हैं, अभी आए हैं जस्ट, अभी एंजोई करेंगे सिमरू मैं पीकाना सांसों के माला पे सिमरू मैं पीकाना पे मिके रंग में एसे तुख मिली, अभी आए हैं, आपकाना प्रेम की रंग में ऐसी डूबी बन गया एक हिरू बन गया एक हिरू प्रेम की रंग में प्रेम की रंग में ऐसी डूबी बन गया एक हिरू प्रेम की माला जबते जबते आप बनी मैं शाम सासों की सासों की सासों की माला बे सिमरू मैं पीकाना सासों की माला बे सिमरू मैं पीकाना वीतम का कुछ दोश नहीं है वो तो है निर्दोश प्रीतम का कुछ दोश नहीं है वो तो है निर्दोश अपने आप से बात कर के हो गए मैं बदनाव सासों की, सासों की, सासों की माला पे सिमरू मैं पीका नाम सासों की माला पे सिमरू मैं पीका नाम जीवन का सिंगार है प्रीतम मांग का है सिंदूर जीवन का सिंगार है प्रीतम मांग का है सिंदूर मांग का है सिंदूर जीवन की नजरों से गिर कर जीना है किस का सासों की सासों की सासों की सासों की माला पे सिमरू मैं पीकाना अपने मन की मैं जानू और पीके मन की राम सासों की माला पे सिमरू मैं पीकाना सासों की माला पे सिमरू मैं पीकाना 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 सासों की माला पे सिमरू मैं पीकाना सासों की माला पे सिमरू मैं पीकाना है दिल में आस आखों में उम्मीद होगी उनसे मुलाकात क्योंकि सच्ची है मेरी प्रीत दिल थाम कर हाथ जोड कर होटों में एक हलकी सी मुस्कुराहट लेकर आएए आज के इस कारक्रम की शुरुआत करते हैं जोरदार तालियों से आभार वेक करते हैं नमस्कार साल 2023 के इस पहले कारेक्रम में राजविद्या के इन दिल्ली की ओर से मैं भूमी और मैं शालिनी प्रेम रावट जी का शांती का संदेश पूरे विश्व में हर एक मनुष्य के लिए एक नई आशा और उम्मीद जगाता है इस संदेश से लाखों लोगों के जीवन में परिवर्तन आया है प्रेम रावट जी साट सालों से लगातर यात्राएं कर रहे हैं प्रेयास कर रहे हैं अपना संदेश हर एक मनुष्य तक ले जाने का, ताकि हर एक मनुष्य असली शान्ती का अपने जीवन में पूरा अनन ले सके। प्रेयम रावत जी के शान्ती के संदेश को दुनिया में 120 से भी अधिक देशों में सुना और सराहा जाता है। इसका 70 से भी अधिक भाशाओं में अनुवाद होता है। ये एक प्राक्टिकल नॉलेज है, एक वेभारी ज्यान जिसे हर एक मनुष्य अपने जीवन में सून सक सकता है, अपना सकता है और इसका पूरा-पूरा आनन ले सकता है चाहे वो जो भी परिस्थिती में क्यूं ना हो। एक संदेश जो नया नहीं है, बलकि सदियों से समय समय पर लोगों तक पहुंचता रहा है। ये संदेश है शान्तिका। जिससे हमने अपने जीवन की दशा और दिशा को पहतर किया है। वर्तमान में प्रेमरावजी इस शान्ति संदेश को भारत ही नहीं बलकि समूचे संसार में जन-जन तक ले जा रहा है। शान्ति सब मनशा के अंदर है। उसको जानने की जरूरत है। उसको पहचानने की जरूरत है। प्रेमरावजी का संदेश सिर्फ शब्द मातरी नहीं बलकि उन्होंने लाखों लोगों के जीवन में उस शान्ति का अनुभव करने में भी मदद की है। जो इंसान की मूल जरूरत है। आज हरवर्क के लोग लगातार उसी संदेश को हर दिन आभास कर जीवन में शान्ति को संभव बना रहे हैं। जो स्वांस का असीरबाद है। उनके बनाने उस बनाने वाले की करपा है। तो हम भी क्यों ना इस आसीरबाद को लें। तो हम इस आसीरबाद को जानने के लिए, समझने के लिए उनके साथ में जुड़े। उनके संदेज से हम कितना भी बड़ा अगर हमारे अंदर कष्ट है तो वो सुनके हमें थोड़ा सा उभरने का उससे मौका मिलता है जो मेरी life की एक Clarity है एक जो सपस्टता है कि क्या मेरे जीवन के आवश्रक्ता है उसको उन्होंने बहुत अच्छे से सपष्ट किया है शांती मुनश्य के अंदर है और अगर वो अपने आपको पहचाने अपने आपको जाने तो उसके जीवन के अंदर उन्नती भी होगी और शांती भी होगी आज हम उनका शांती संदेश लगाता सुन्द हैं लेकिन एक कदम आगे बढ़कर हम शांती को कैसे अपना सकते हैं उसके लिए प्रेम रावज जी ने शांती का उपहार नामक सीरीज बनाई है जिसे हम शांती का अनुभव करने की विधी सीख सकें एन ईकमन से हम हरेक व्यक्ति का चहरा देख सकते हैं परटु अगर हम सचाँते हें कि हम अपना अपना चेहरा देखें तो यह आँ इस चेहरे को बिना आएने के देख नहीं सकते हैं इसके लिए आएने की जरुएथ है जब मैंने प्रेम्नावची को सुनना शुरू किया और मैं सुनती रही और समंझती रही उस मेसेज को ogóle फिर जो वह उस प्राक्तिकर टेकनिक केरे में बात करते हैं, फिर उसको मैंने प्राक्टिस किया, तो सच मुछ में मैंने फिल किया, कि हाँ जिस चीज की वो बात करते हैं, वो सिर्फ बातों में नहीं है, वो प्राक्टिकली उस चीज को फिल कराते हैं, तो मैंने की वो चीज फिल. Knowledge is just like a tool, जो कि हमें अंदर की और ले जाने में हमारी मदद करता है, और हम जहां ते किसे समझते हैं, कि इससे powerful tool और कुछ भी नहीं है. आज मैं ये समझ पाई हूँ इस ग्यान से कि जैसे स्वास कोई लेती हूँ तो मुझे बहुत ही आनन्द मिलता है, बहुत मज़ा आता है. जीवन में जो भी उता, चड़ाओ, दुख, सुख लगे हुए हैं. लेकिन अगर हम उस आनन्द में हैं, तो हमें वो चीज़ें छू नहीं सकती हैं. हम एक कमल की फूल की तरहा की चड़ से अलग रहते हैं. क्योंकि यह चीज समझ की बात है, जब समझ आती है कि यह बाहर की परिसितिया आज है, कल नहीं रहेगी. तो सकता है, वो चेंज हो जाए, कुछ बदल जाए. लेकिन वह जो चीज है, जो इस्तिर है, वह कभी बदलता नहीं मेरे लिए. जब इस चीज को जानोगे, इस चीज को पहचानोगे, तो तुम्हारे जीवन में भी आनन आए. असली आनन, असली मजबूती का आनन, जो अंदर से पैदा होगा, ये संबद, और इसी को मैं आत्म याद कहता हूँ. कोई कहे, इश्क समंदर तो नहीं, तू जिसे डूंडता है दुनिया में बाहर, देख कहीं वो नूर, तिरे अंदर तो नहीं. देख कहीं वो नूर, तिरे अंदर तो नहीं. गुड इवनिंग, ताश्रियकाल, नमसकार, आदाब. मेरा नाम, डॉक्टर रविंदर सिंग, और मैं क्रिशी विश्प द्याले में प्रफेसर हूँ. सब कुश होने के बावजूद भी, मेरे जीवन में एक अदूरा पन था, और जानते हैं, उसे पूरा किस ने किया? शिरी प्रेम रावजी के संदेश ने. प्रेम रावजी से जुड़ने का सवबाग्य मुझे 1989 में हुआ, उनके संदेश से, मेरे अंदर से मजबूती आई, और जीवन की गहराईयों से मुझे उस संदेश ने परिचित करवाया. आज यही खुशी मेरे जीवन को निखारती है, उज्वल बनाती है और असली आनंद देती है. मैं प्रेम रावजी के संदेश के साथ, यूट्यूब, अंजन टीवी और टाइमलेस टुड़े एप के माद्यम से जुड़ा हुआ हूँ. और उनके शांती के संदेश को अपने जीवन में अपनाने की कोशिश कर रहा हूँ. क्योंकि जब आप अपने अंदर जाते हैं न, जब आप अपने आप से बाते करते हैं, तो उससे बड़ा आनंद कोई नहीं होता. तो आखरी चंद पंक्तियों से साथ आपसे विदा लूँगा, गौर फरमाईएगा. मौज कीजिए, रोज कीजिए. मौज कीजिए, रोज कीजिए. और वो असली मौज नान मिले तो खोज कीजिए. और वो असली मौज ना मिले, तो खोज कीजिए, खोज कीजिए, घोज कीजिए. धन्यवाद. इस जगत सराई में मुसाफिर रहना दो दिन का, रहना दो दिन का. इस जगत सराई में मुसाबिर रहना दो दिन का क्यों वृथा करे गुमान मुरख इस धन और जोबन का क्यों वृथा करे गुमान मुरख इस धन और जोबन का ना ही भारोसा पलका यूही चला जाएगा दो दिन की जिन्देगी है दो दिन का मेला क्या लेके आया जग में क्या लेके जाएगा दो दिन की जिन्देगी है दो दिन का मेला दो दिन की जिन्देगी है दो दिन का मेला इस काया का है भाग भाग बिन पाया नहीं जाता कर्म बिना नसीब तोड़ फल खाया नहीं जाता कर्म बिना नसीब तोड़ फल खाया नहीं जाता कहे सत नाम जगिये कहे सत नाम जगिये छूठा जमेला छूठा जमेला दो दिन की जिन्देगी है दो दिन का मेला क्या लेके आया जग में क्या लेके जाएगा क्या लेके जाएगा दो दिन की जिन्देगी है दो दिन का मेला क्या लेके आया जग में क्या लेके जाएगा क्या लेके जाएगा दो दिन की जिन्देगी है दो दिन का मेला ना ही भारोसा पलका यूही चला जाएगा ना ही चला जाएगा दो दिन की जिन्देगी है दो दिन का मेला क्या लेके आया जग में क्या लेके जाएगा क्या लेके जाएगा दो दिन की जिन्देगी है दो दिन का मेला क्या बात है थैंक यू सो मच ममता जी और कलाकार एक बार जोड़दार तालिया बजा दीजे इनके लिए प्रेम रावजी का नवंबर 2022 का टूर काफी आदगार रहा हम सभी ने उन कारक्रमों का बहुत आनन लिया था इस टूर ने लोगों में नई उर्जा और उत्साह भर दिया तभी से लोग अलग-अलग माध्यमों से कैनोपी, प्रोग्राम, मोबाइल वैंस, सूचना केंद्र, ड्रॉइंग रूम, जूम मीटिंग्स, अंजन टीवी, टाइमलेस टुड़े इत्यादी के द्वारा प्रेम रावजी को सुन रहे हैं लोग चाहते हैं कि उनके छेत्र में प्रेम रावजी का पब्लिक प्रोग्राम हो ताकि जादा से जादा संख्या में लोग उनके कारकरम का हिसा बन सके, उन्हें सून सके आईए, देखते हैं कि कैसे लोग प्रेम रावजी के आगामी एवेंस की तयारी कर रहे हैं और उत्साहित हैं कोई भी समय हो, प्रेम रावजी का संदेश हर वर के लोगों को सुकून पहुचाता है और जीवन को सही मायनों में सफल करने के लिए प्रेरित करता है हम सभी के लिए ये बहुत अर्श का पल होता है ज़िए प्रेमरावजी से रूबरू होने और उनके संदेश को लाइफ सुनने का मौका मिलता है रौमबर 2022 में प्रेमरावजी भारत में थे जहां उनके पांच इवेंट्स हुए प्रेमरावजी के इस भारत दोरे में इवेंट की शुरुवात हुई राजविद्याकेंद्र दिल्ली में हस जैनती कांकरम से बहारवाला सिर्फ हम मान सकते हैं जान नहीं सकते हैं और जो अंदर वाला है उसको हम मान नहीं सकते सिर्फ जान सकते हैं इसके बाद 12 और 13 नौंबर को प्रेम्रावजी के 65 जन दिन के पूर समारों पर हम सभी ने प्रेम्रावजी के शांति संदेश का आनंद लिया असली तमाशा जो तुमने अब तक देखा है वो नहीं है असली तमाशा कुछ और है क्या है कि तुम्हारे अंदर ये स्वास आ रहा है और जा रहा है है। इवेंट में हमेशा कुछ ना कुछ नहीं सीखने के मिलता है सबसे बड़ी बात यह लगी की मैं किसी भी कंडिशन में हूँ किसी भी आलाथ में क्यों नहीं हूँ मेरे को बैस यह याद रखने की जुरत है कि हाँ कोई चीज है मेरे अंदर और मैं उसको पहचान की, उस टाइम यह याद है कि सब कुछ ठीक हो सकता है इसी कड़ी में अब बारी थी राज विद्याकेंद्र मिर्जापुरकी जहां 19 और 20 नॉवंबर को प्रेमरावजी का लाइव इवेंट और्गनाइज किया गया यहां एक बार फिर प्रेमरावजी ने हमें समझाया कि जब तक हम जीवित हैं कि संभावना हमेशा मौझूद है कि हम अपने जीवन को शान्ती के साथ आनन्द में जी सकते हैं भोजन एक दिन खाने की चीज नहीं हर रोज खाने की चीज पानी एक दिन पीने की चीज नहीं है हर रोज पीने की जब भी प्यास लगे पानी की जरूरत है हर दिन उस सच्चदानंद का अनभव होना चाहिए एक दिन की चीज नहीं हर दिन शान्ती का अनभव होना चाहिए एक दिन की चीज नहीं दिल्ली से हमने शुरू किया दिल्ली में जो कारिक्रम हुआ बहुत ही सुन्दर हंस जेंती का कारिक्रम उसके बाद में जो दो दिवशे का बड़े कारिक्रम था उसका आनंद लेते हुए हमारी गाड़ी आके रुकी यहां मिरजापूर में और ये दो दिवश का जो कारिक्र प्रेम्रावा जी के इस भारत दोरे ने हम सभी को एक उर्जा से भर दिया इसके फलसुरूप उनके इवेंट्स के बाद पूरे भारत में जन जन तक शान्ती संदेश ले जाने के कारकरमों का सिलसिला बहुती तेजी के साथ शुरू हो गया इसके लिए राजविद्याकेंद्र और वाईपीफ ने लोगों के साथ मिलकर भारत के अलग-अलग हिस्सों में पुरिब्रावा जी के वीडियो कारकरम आयोजित किये तीन-चार डिस्टिक्स में अभी हम एक्टिव हैं हमारे वोलेंटियर्स हैं जो की अलग-अलग इनिशेटिव्स हैं जो भाई-पिएफ के उसमें काम कर रहें जम्मू और कश्मीर में भी पीस एजुकेशन प्रोग्राम के साथ साथ कई और प्रेमरावजी के वीडियो कारकरमों का आयोजन किया गया जहां लोगों ने इसे बहुत ही सा रहा और इसे समय की जरूरत बताया प्रेम रावज सर्केट बहुत शुकर बुजार है क्योंकि दुनिया में कोई तो है जो पीस के लिए पात करें यह जो पीस एजुकेशन का है न यह मतलब सब्जेक्ट होना चाहिए तब ही कुछ सुदार हो सकता है जो हमारे पूरे वोल्ड में तबाई हो रही है पीस तो बहुत जुरूरी है मैंने जो अपना एक वोलेंटियर सेशन के लिए जाइन किया है मैं इसके लिए बहुत ज्यादा खुश हूँ ताकि जो मैंने पाया है वो दूसरों तक पहुचे हमारे जीवन में एक ऐसा भी समय आता है जब हमें आभास होता है महसूस होता है कि शान्ती कितनी जरूरी है सुकून और खुशाली होनी चाहिए जीवन में और तब हम उस विदी को ढूणने लगते हैं ताकि ये संभव हो सके प्रेमरावजी लगभग साट सालों से इसी संभावना के बारे में बात कर रहे हैं ना केवल बात कर रहे हैं बलकि इस विदी को भी बताते हैं ताकि हर एक मनुष्य अपने जीवन में उसका अनुभव कर सकता है और इसी विदी को वो ज्यान कहते हैं इस बात को थोड़ा और विस्तार से जानते हैं और देखते हैं ये विशेश विडियो एक चीज़ है जो बिल्कुल वैसी की वैसी है और वो है तुम्हारे हिर्दे में वो है तुम्हारे अंदर, बाहर नहीं तुम्हारे अंदर वो आनंद अभी वैसे का वैसा ही है जैसे हमेशा था वो आनंद, अब मैं कहतो रहा हूँ, मैं इसको पर्मानत नहीं कर सकता वो आनंद जो हनुमान ने लिया, अब मैं कहां हनुमान जी को वदिहान लाके उनसे पूछूं परणतु जो आनंद उन्होंने लिया अपनी जिन्गी के इंदर जिसका वर्णन किया है वो आनंद अभी भी तुम्हारे लिये उपलब्द है वो चीज़ जिसको जान करके और अरजुन मान गया, ठीक है मैं लड़ोंगा वो चीज़ आज भी तुम्हारे लिये उपलब्द है वो चीज़ जिसका कवीर दासची ने वर्णन किया तुम्हारे लिये अभी भी उपलब्द है वैसे की वैसे ही जोंकि वो चीज़ कभी बदलती नहीं है, सारा संसार बदलता है, वो चीज़ अवी नाशी है सबसे काम की चीज तुमारे पास क्या है? यह स्वांस सबसे काम की चीज है इसके बारे में कुछ जानते हो? इसके बारे में कुछ जानते हो? तुम लोगो तो जान है, तुम तो हाँ भी बहु सकते हो तुम जो यूट्यूब में देख रहे हैं, कम से कब उनके लिए प्रसन अच्छ है जानते हो? इसमें जितना आनन्द है, और किसी चीज़ नहीं है इसको समझने में जितना मजा है, और किसी चीज़ नहीं है वो! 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 जो अविनाशी है, वो इस हर एक स्वांस के अंदर तुम्हारे अंदर आरा है, जारा है, आरा है, जारा है यही उसका आशरवाद है तुम्हारे लिए यही उसका आशरवाद है नर्दन भववारित कहूं बेरो, सनमुक मरुत अनुग रहे मेरो इस स्वांस का आना जाना ही मेरी कृपा है जो इस कृपा को अपने हिर्दे से नहीं लगा पाता जो इसको स्विकार नहीं कर पाता उसके लिए अविनाशी का अस्थित्व क्या है बोलने में तो भगवान समझने में कुछ नहीं और अकर सचमुच में लोग भगवान को समझते तो भगवान के नाम पे लड़ते पर जो समझ नहीं पा रहा है उसको जानने की जरूरत है और जाना तभी जा सकता है जब तुम उस चीज का अनभव करो यह तुमको लकीर के फकीर बाले नहीं समझा पाएंगे यह बात कि तुमको अनभव करने की जरूरत है लकीर के फकीर नहीं समझा पाएंगे सिर्फ वो समझा पाएगा जो इस बात को जानता है और सबसे बड़ी बात है जब तुम मंदिर में जाते हो और पूजा करते हो तो ना तुम कभी पुजारी बनोगे ना तुम पत्थर के बनोगे मुर्ती बन जाओगे ना तुम केला चड़ाते हो तुम केला भी नहीं बनोगे तुम नारियल चड़ाते हो नारियल भी नहीं बनोगे परंतु जब तुम गुर्महरात के पास जाते हो और वो उस चीज का अनभव कराते हैं तो तुम भी वो जान जाओगे वो जो वो जानते है यह खुबी है यह अंतर है तुम भी जान जाओगे तुम भी समझ जाओगे जो वो समझते हैं तुम भी जान जाओगे जो वो समझते हैं तुम भी जान जाओगे जो वो जानते हैं और तुम्हारे जीवन के अंदर वो परवर्तन आएगा कि तुमको उस स्वांस से प्यार हो जाएगा उस चेतना से तुमको प्यार हो जाएगा इस जीवन से तुमको प्यार हो जाएगा असली स्वारग से तुमको प्यार हो जाएगा अभी नाशी से तुमको प्यार हो जाएगा अभी तो तुमको अभी नाशी से प्यार नहीं है क्यों प्यार नहीं है तुम उसको जानते ही नहीं है, प्यार क्या करोगे, प्यार क्या करोगे, पर जिस दिन तुम जान जाओगे, मान नहीं, जान जाओगे, उस दिन, सब कुछ बदल जाएगा, एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार नहीं, चार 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 बार नहीं, दस्यों बार लोगों को सम्झाना पड़ता है, और फिर भी लोगों की सम्झी में नहीं आती है, तो कि नाम जब लेते हैं अभनाशी का, तो ये तो वो बाली बात होगी, किसकी बात हो रही है, और क कि अभी लापता नहीं है। हर एक जगे उसका पता है। वही एक है। वही एक है जो तुम को जानता है। और वही एक है जिसको तुम नहीं जानते है। वही एक है जो साब को जानता है। और वही एक है जो सब उसको नहीं जानते है। सिर्फ कोई-कोई बिड़ला है जो उसको जानता है हम चाहते हैं कि तुम भी वो बिड़ला बन जाओ जो उसको जानता है सुनो तात ये अकत कहानी समझे बिनई न जाए बखानी क्या है कहानी? इश्वर अंस जीव अविनाशी चेतन अमल सहज सुख राशी सारी नाशवान दुनिया में एक चीज़ है जो अविनाशी है इश्वर अंस जीव अविनाशी इश्वर का अंस है तुम्हारे अंदर मतलब तुम सुखे से लेकर के शाम तक जिस भी चीज़ को देखते हो वो सब नाशवान है उसका नाश होना है उसी को तुम अच्छा मानते हो उसी को तुम बुरा मानते हो उसी से सुम प्रेम करते हो उसी से तुम रफरत करते हो उसी से तुम्हारा संबंध है मतलब अपने घर से चलते हो वो भी नाशवान है अगर तुमारे पास स्कूटर है तो वह भी नाश्मान है, तुमारे पास कार है तो वह भी नाश्मान है, वो रोड पे चलती है तो वह उसका भी नाश्मान है, तो अपने आफिस पहुचते है तो उसका भी नाश्मान है, जितने लोगों से तुम मिलते है उनका भी नाश्मान हो जिसका नाश नहीं होता है और इस सारी नाशवान दुनिया में एक चीज़ है जो अविनाशी है ईश्वर का अंस है तुम्हारे अंदर ईश्वर अंस जीब अविनाशी चेतन अमल सहज सुख राशी सुख देने वाला वो तुम्हारे अंदर है क्या संब्द है तुम्हारा उस से तुम उसको जानते हो तुमने उसका अनभव किया है यह सिर्फ कहने की बात है ऐसे कहने वाले तो बहुत हैं जो बात मैंने यहां तक जो कही वो तो बहुत हैं कहने वाले परमात्मा तुम्हारे अंदर है यह कहने वाले तो बहुत हैं उनकी कोई कमी नहीं है हमारी बात में उनकी बात में अंतर क्या है हम कहते हैं उसका अनभव करो और हम करा सकते हैं विज्ञानिक लोग अर्बों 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 का पैसा खर्च करते हैं यह देखने के लिए कि कहीं और जीवित लोग हैं या नहीं नहीं बड़े बड़े यान भेचते हैं यह देखने के लिए कि लोग वहा हैं या नहीं तो भवे एक नीचे भेच सोना तो सुम्-स तो नेचे भेच देंगे तो कुछ मिल जायगा कुछ नहीं मिलेगा आकाश के उपर देवी देवता रहते हैं? सवाल ही नहीं पैदा होता है? बादलों के उपर देवी देवता रहते हैं? नहीं? जहां कुछ है, वहां तक पहुँचने की बात कोई नहीं करता है. और वो कहां है? इश्वर अंस, जीव अविनाशी. अरे तुमको क्या मतलब? तुमको क्या मतलब? कहां कौन सा यान? किसको खोजने के लिए बेजा है? जब तुम यह नहीं पता कर सकते हो कि इश्वर अंस, जीव अविनाशी, जो तुम्हारे अंदर जो इश्वर का आंसे वो कहा है मैं पूछता हूं तुमसे भगवान मानने की चीज है या जानने की चीज है क्यों भीया जब हम किसी से पूछते हैं या किसी का धरम पूछना है तो उससे पहले नहीं पूछते हैं तुम भगवान को मानते हो, भगवान को मानते हो, या भगवान को जानते हो, मानते हो या जानते हो, अगर मानते हो तो जानो, जानते हो तो और जानो, और इतना जानो, इतना जानो, इतना जानो कि पूछो मत, उस अबनाशी से अपना नाता जोड़ो, बाकी सब एक दिन, चाहे तुम चाहो या न चाहो, तुमको छोड़ना पड़ेगा, मैं एक बाद, सुन्लो मेरी बाद, तुम नाताओं पर विस्वास करते हो, नाता नहीं टूटना चाहिए, नहीं, विस्वास करते हो, इसलिए साथ परे लेते हो, साथ जनम तक, एक जनम तो निभा नहीं सकते है, साथ जनम की हैकडी, साथ जनम, नातों में विष्वास रखते हो। सबसे नजदी की नाता क्या है। बाप बेटे का नाता है ये भी एक दिन टूटेगा। माप बेटे का नाता है ये भी एक दिन टूटेगा। नहीं। पत्नी का नाता है ये भी एक दिन टूटेगा। तो जितने तुमने नाते बनाई हैं, सब टूटेंगे। क्या तुम्हे कैसा नाता बनाना चाहते हो, जो कभी न टूटे। जब कर चाहते हो, तो ये भी संभब है। पर वो नाता बनाना पड़ेगा तुमको अवनाशे के साथ। तुम्हारे पास एक टिफन है। टिफन में खाना है। बहुत बढ़िया खाना है। परोठे हैं, उपर दो परोठे हैं और उनके बीच में अचार है। फिर दो परोठे हैं उनके बीच में बिंडी की सबजी है। फिर दो परोठे हैं उनके बीच में आलू है। फिर दो हैं नीचे उनके बीच में हरी मिर्च है। प्याज है कटावा कच्छा, एक टिफन है, वो तुम्हारे पास है, तुम जा रहे हो, अगर कभी तुमको चिंता लगे कि तुम क्या करोगे अगर तुमको भूक लगने लगे, तो इस टिफन को जड़ा, महसूस कर लो, उसमें खाना रखा है, नहीं, सब बड़ी है, और सबसे बड़ी चीज याद रखना उस टिफन को जब भूक लगे, भूकें मत पर जाना, क्योंकि टिफन तुम्हारे पास है, खोलो और खाओ, जब भूक लगे, सब एक ही बार में न सब का मजालो, उपरवाले का मजालो, उसमें तो अचार का तेल पहुच गया हो का परणठोर, नहीं, उसका अपना अलग सवाद है, आम का अचार होस में, मिर्च का अचार होस में, भरी मिर्च, लाल भरी मिर्च का अचार होस में, निम्बू का अचार होस में, बिंडी वाला है, उसमें बिंडी की खश्वू और सब बिंडी का सवाद भरेगा। भूख लग रहे हैं तो भूख लगना। भूल मत जाना की तिफन है। एक तो भूख लगना। एक तो भूख लगना। और दूसरा ये भूल जाना की तिफन है। तुम तो गए। तुम तो गए। पाने के साथ भी यही है। पाने साथ लेके चलो। पर जब प्यास लगे तो भूल मत जाना की पानी भी साथ में है। अब यहां लोग बैठे होंगे, यह कोई भी सुनरा होगा मेरी बात को, तो वो सोचे का भी, यह तो बड़ी साधारन सी बात है। यह तो बहुत साधारन सी बात है, यह क्या बहुत कह रहे हैं? यह बड़ी मरम की बात है कोई? कि भूल मत जाना? यह साधारन बात नहीं है भीया, यह साधारन बात नहीं है। अरे, जो खुद कुशी करने के लिए तयार होते हैं, वो उनको भूल गए कि उनके हां, उनके पास में, उनसे प्यार करने वाला उनके हिर्दे में बैठा है। चाहे दुनिया को उनकी परवा हो या नहो परंतु उनकी परवा करने वाला उनके पास है। चाहे वो किसी भी प्रस्तती से निकलें, उनसे प्यार करने वाला उनके प्यार उनके पास है। यही तो भूल जाते हैं लोग, और फिर दुखी होते हैं, दुखी होते हैं। चेतन, अमल, सहज, सुख, राशी तुम्हारे अंदर है। यह है कहानी, यह कहानी हम तुमको सुनाना चाहते थे। है न अजीब कहानी? इसमें न राजा है और न रानी है। इसमें न उंठ है, न शेर है, न खरगोश है, न चुवा है। इसमें क्या है? एक तुम हो और एक अबनाशी है। इसमें, इस कहानी में थोड़ा सा दर्द भी है। कि जिसकी तुमको खोज है, वो तुम्हारे ही पास है। और तुम भी को नहीं मालो। यह इसमें थोड़ा सा ट्राजडी है। थोड़ा सा रोना है। कैसा रोना है? कि दुखी होंगे, क्योंकि उसको जानते नहीं है। थोड़ी सिसमें हुमर भी है, हासी भी है। जैसे कि विर्दाजी ने कहा, कि मोई सुन-सुन आवे हासी। पानी में मीन पिया सी, मोई सुन-सुन आवे हासी। आतम ज्ञान बिना नर भठके क्या मतुरा क्या काशी। आतम ज्ञान बिना नर भठके क्या दिया है तुमको आतम ज्ञान दिया है। आतम ज्ञान बिना नर भठके क्या मतुरा क्या काशी। मुर्ग नाभी में है कस्तुरी, बन-बन फिरे उदासी, उदासी, बन-बन फिरे उदासी, मोह सुन-सुन आवे हासी। इस कहारी में सब कुछ है। और इस कहारी के दो अंत हैं। एक अंत कि वो उस दिवाल से गया, गये और खो गये। और दूसरा अंत कि वो अनंत के साथ जुड़ गये। जहां देखो, वहां वो अनंत है। खेर, यह तो कहारी बहुत लंबी चड़ी हो सकती है। और लोग हमको कहते भी हैं कहानी सुनाने वाले हैं। ठीक है, हम कहानी सुनाते हैं। तो यह कहानी सुनाने में जितना आनंद है ऐसी कोई कहानी नहीं है। ऐसी कोई कहानी ही नहीं है। और समझने में भी का इतना आनन्द है कि पूछो मत और हमको क्या चाहिए तुमारा अभार तुमारा प्यार बस अभार और प्यार बस और हम कानी सुनाएंगे और ये सच मुच में वो कथा है जिसको सुन करके ये है असली सत्य नारायन की सत्य कथा अस्मान में बहुत दूर एक पत्थर का टुकड़ा है और चोटा मोटा नहीं है काफी बड़ा है खुब भारी और वो नीचे गिर रहा है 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 और वो गिर रहा है किस पे तुम पे गिर रहा है तो यहां कोई ऐसा है नहीं जिसके उपर वो गिरना रहा हो सब पर गिर रहा है तुम बहुत काम के हो तुम अपने जीवन में उस अविनाशी का अनुभव करके अपना जीवन सफल कर सकते हो तुम बहुत काम के हो और जब तुम महकोगे तो तुमारी खश्बू आसपास खूब महकेगी जब तुम दिये की तरहें प्रकाश दोगे तो इस अंधेरे में चलते हुए किसी प्रानी के जीवन में थोड़ा बहुत प्रकाश तुम ला सकोगे तुम बहुत काम के हो समझें न पर याद रखना वो पत्थर गिरेगा और जब गिरेगा उसके बाद अब लोग कहते हैं न लोग कहेंगे जी आप वो तो फिर भी आप देते रहेंगे न प्रकाश अपना न समय का गुरू समय का वैद समय का राजा और यह तो और भी चल सकता है समय का बेटा समय की बीबी समय का पती वो हयार पेनाया हुआ जिसको वो क्या करेगा वो तो कुछ लाने से रहा समय का समय का समय का और सबसे बड़ी बात यह तुम्हारा समय है अब यहाँ लोग बेटे हुए हैं काफी बृद लोग हैं देख रहा हूं है हम भी सालों पहले बहुत जबान हुआ करते थे दीरे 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 करके पर बात यह है भाई जो हमने सीखा है बात यह है कि जब तक वो पत्थर पढ़ न जाये तब तक सब ठीक है वो पढ़ेगा जब पढ़ेगा पर जब तक पढ़ न जाये तब तक करपा है जैसे कहा है कि नर्तन भवारित कहूं बेरो सनमुक मरुत अनुग रहे मेरो यह स्वास का आना जाना ही मेरी करपा है और जब तक करपा है तब तक करपा है मतलब है ये नहीं है यह नहीं है ये नहीं है कि तकड़ीमि HTTP खत्म हो गई है वह पर कि तकड़ीमिन कड़ने चल रही है अगर तुमारी कार में थोड़ा सा ही पेट्रोल रह गया एक रहना और तुम चला रहे हो तो तुम यह तो नहीं कहोगे कि तकरीबन तकरीबन खतम हो गया तो इसलिए गाड़े को ही रोग देते हैं नहीं चलाते रहोगे चलाते रहोगे जब तक वो चलती रहेगी और अगर तुम भागिशारी रहे तो पेट्रोल पंप तक पहुंच जाएगी और पेट्रोल पंप में पहुँचने का मतलब क्या है कि जिस दिन तुम उसका अनुभव अपने हिर्दे में कर लोगे वो शान्ती का यह नहीं है कि सिर्फ एक दिन करना है यह नहीं है कि सिर्फ आदे घंटे करना है नहीं हर रोज करना है जब तक जिन्दा हो हर रोज करना है हर रोज जैसे चाय जिसको चाय की आदत पड़ गई उसको हर रोज पी नहीं है नहीं यह थोड़ी है एक बार पीली है हाँ जी जब हम बारा वरस के ता हमने पीछी चाहें अब हम समस्व संतुष्ट हैं, ना! जिग्यासु कौन होता है? छोटे बच्चे को कभी आइस-क्रीम खाते देखा है? बात करता है किसी से? कौन सी फिल्म देखने के लिए जाना है? कहां जाना है? क्या करता है? ना! अखारा है, घाराा है, घारा है, घारा है, घाराना है, ःथोड़ा सा कर पिगल की यहां भी आगया, क्या करेगा? उसे कहते हैं जी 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 जासु कौन हो हूँ से नकराया नहीं करेगा? प्यासा वो है जो पानी से अपना रिस्ता बनाएगा, ग्लास से नहीं, जो ग्लास से रिस्ता बनाएगा, वो जग्यासू नहीं है, वो जग्यासू नहीं है, पर याद रखना, या तो जग्यासू हो या नहीं हो, या तुमने जान दिया है अपने जीवन में कि हिर्दय की प् को लिए और मन कैसे तुमको बढ़ाएकार काई से स्थी को प्रिशानry के समय तुमने याद कर लिया किसको याद कर लिया तुम खुश हो सकते हो जुक्त से ब्सक्ति हो है यह वे करो गें या नहीं करो गें वह पत्थर अभी गिर रहा है कि अर गिरेगा चाहे तुम successful हुए, चाहे नहीं हुए, वो पत्थर फिर भी गरेगा, गिर रहा है, गिर रहा है, गिर रहा है, गिर रहा है, और हम चाहते हैं, कि उस पत्थर के गिरने से पहले, बाद भी नहीं, पहले, जो असली स्वर्ग है, उसका तुम कि उस भी नहीं हम चे कि आंड है, चर रहा है, जो बाद भी नहीं ह।ो कि उसके हुए, बाद भी तुम्हदा क सिए, यान से एवाचि कषब चाहते हैं, भी तुममी, वान !! झाल झाल जिस शांती की चर्चा करते हैं, उसका अनुभव करने के लिए वो हमारा मार्क दर्शन भी करते हैं। अगर आप इस बारे में और अधिक जानना चाहते हैं, तो शांती का उपहार वीडियो सीरीज देख सकते हैं। जिस चीज की हमको तलाश है, वो हमारे अनुभव। कि उस तक हम कैसे पंचे हैं। देखिए, इन आखों से हम सबका चेहरा देख सकते हैं। परंतो अगर हम अपना चेहरा देखना चाहते हैं, तो हमको आइने की जड़ी है। तो यह आइना क्या है? ऐसा आइना जो हमको हमारी असलियत बताए। ऐसी कोई चीज जो हमको वो अनुभव कराए जो हमारे अंदर है। तो एक ऐसी चीज है, उसको मैं कहता हूँ आतम ज्यान। इस सीरीज को आप अपने घर, नजदी की केंद्र या सूचना केंद्र में जाकर अपनी सुवधा अनुसार देख सकते हैं। इस बारे में किसी भी साहता व जानकारी के लिए आप राजविद्या केंद्र की हल्पलाइन नंबर पर संपर्ग भी कर सकते हैं। कर सकते हैं। चाप दिलक सब छी निरमों से नैना मिलाईगे चाप दिलक सब छी निरमों से नैना मिलाईगे चाप दिलक सब छी निरमों से नैना मिलाईगे अज़ आप दिलक सब दी निरमों से निरमों से नैना मिलाईगे बल बल जाओं मैं तूरे रंगरे जावा बल बल जाओं मैं तूरे रंगरे जावा अपने ही रंग रंग ली नीरे मोजन न मिलाईगे चापती लक सबची नीरे मोजन न मिलाईगे अहाँ प्रेम बटी काम धुला पिलाई के प्रेम बटी का मधुवाँ पिलाइके प्रेम बटी का मधुवाँ पिलाइके प्रेम बटी का मधुवा मिलाईगे मदबारी करदी निरमोस नैना मिलाईगे छाप तिलक सब छी निरमोस नैना मिलाईगे नैना में आईगे खुसर निजा में के बल बल जाओ खुसर निजाम के बल बल जाओ खुसर निजाम के बल बल जाओ मोह सुहागन की निरमोस नैना मिलाईगे चाप तिलक सब छी निरमोस नैना मिलाईगे अपने ही रंग में ली निरमोस नैना मिलाईगे तो नैना, नैना झाल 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 झाल